हेलो एवरीवन, यह है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज हम कर रहे हैं AutoCAD की ट्यूटोरियल सीरीज, जिसमें स्ट्रक्चर डिटेलिंग में हमने फर्स्ट वीडियो में हमने बनाया था एक सिंपल सपोर्टेड बीम और सेकंड वीडियो में बनाएंगे हम एक कंटिन्यूस बीम। कंटिन्यूस बीम में देखिए, कंटिन्यूस बीम होता क्या है, जिसमें दो से ज़्यादा सपोर्ट होती हैं। ठीक है, इस बीम में देखिए आपका एक सपोर्ट ये है, आपकी एक सपोर्ट ये है और आगे जाके भी एक सपोर्ट होगी। ये जो आप मार्क्स देख रहे हैं इस तरह से कंटिन्यूटी का मार्क्स है, यानी कि कंटिन्यूटी है इसमें। जैसे कि ये आपका इस कॉलम से इस कॉलम के बीच का जो डिस्टेंस है यहाँ पे गिवन है थ्री मीटर, ठीक है, बट ये बीच में जो मार्क स्पेस दिया हुआ है इसका मतलब ये है कि ये जो एक्चुअल साइज़ है इसका वो थ्री मीटर है, पर ड्राइंग पर जो साइज़ है वो थ्री मीटर नहीं होगा, बीच में कंटिन्यूटी का है क्योंकि पूरी ड्राइंग इसमें आ नहीं पाती। और कुछ डाटा आपका यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, तो इस ड्राइंग को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं आपके, कॉलम, बीम, रिइंफोर्समेंट, टेक्स्ट। तो हम लेयर पे काम करेंगे। सबसे पहले हम एक लेयर में इस ड्राइंग को पूरी को बनाएंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट लेयर स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले देखिए इसमें एक ये हमारे पास है रेक्टेंगल थ्री मीटर का, थ्री थाउजेंड एम एम, फिर टू हंड्रेड एम एम है आपकी, थ्री हंड्रेड एम एम है आपकी ये डेप्थ, टू हंड्रेड ये है, तो कितना हो गया आपका three metre plus zero point three plus ये ज़ीरो पॉइंट टू प्लस फिर आपका थ्री मीटर। ठीक है, इस तरह से ये है। तो चलिए एक बॉक्स बनाते हैं हम रेक्टेंगल, और इसकी डेप्थ कितनी है बीम की, थ्री हंड्रेड एम एम। एरर आ गया, AutoCAD को दोबारा ओपन करना पड़ेगा हमें। Where is AutoCAD, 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 ये रहा 2014 ऑटोडेस्क। चलिए, तो सबसे पहले हमने एल कमांड लिया, एल से होता है लाइन, और यहाँ पे कहीं पर भी क्लिक किया, मैं कहीं पर भी बनाना चाहता हूँ, आप चाहे तो ओरिजिन से स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ क्लिक किया और एफ एट से ऑर्थो से सीधी लाइन जाने लगेगी, ये सीधी लाइन, और कितना थ्री थाउजेंड प्लस फर्स्ट सपोर्ट की विड्थ है three hundred M M, second support की है टू हंड्रेड एम एम, और फिर लास्ट में बीम है आपका थ्री मीटर। तो ये कितना हो गया आपका three point five and three, six point five, यानी six thousand five hundred M M. ठीक है, अब देखिए मैं जूम आउट करके मैं दोबारा से लाइन कमांड लेता हूँ। डेप्थ कितनी है हमारी थ्री हंड्रेड एम एम, और ये सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और ये आपका क्लोज। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद क्या है आपका, ये आपकी सपोर्ट है 300 हंड्रेड एम एम, ये हम एज्यूम कर लेते हैं 500, गिवन नहीं है इसमें, कंटिन्यूटी का मार्क्स है, और ये 300 है, ठीक है। और ये जो आपका ये जो गैप है ये कितना हो गया 200 ये है आपका, तो ये कितना बचा 100 एम एम, ठीक है। एल से हमने लाइन ली, यहाँ पे हमने क्लिक किया, नीचे कितना हमने एज्यूम किया 500, विड्थ कितनी है 300, ऊपर कितना हो जाएगा ये 500 प्लस 300 800, और इधर कितना है आपका ये कितना है इधर 200 का इस गैप है, देखोगे आप इधर अगर ये 100 का है गैप, उसके बाद बीम आपका स्टार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डाला 100 और ये नीचे डेप्थ है 300, ठीक है 300, और ये यहाँ जाके ये मिल गया, ठीक है। अब इसमें देखते हैं कि इसमें और इसमें क्या चेंजेस आए हैं, ठीक है। बीच में देखिए 10 एम एम का जॉइंट है, एक्सपेंशन जॉइंट ये वाला, और जूम कर लेते हैं इसे, देखिए किस तरह से बनाना है। 10 एम एम का ये जॉइंट है, उसके बाद आपका बीम स्टार्ट है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एक ऑफसेट मारते हैं यहाँ से 10 एम एम का। देखिए फिर आपको एक चीज़ बताता हूँ मैं कि ये ड्राइंग AutoCAD बनाने का सबका तरीका अलग हो सकता है, ठीक है। जो तरीका मुझे अभी ध्यान आ रहा है मैं वो बना रहा हूँ। इरेज से ये लाइन इरेज कर देते हैं हम। आप अगर देखोगे तो इस तरह से ही है हमारा बीम, ठीक है। उसके बाद तीन मीटर के बाद, यहाँ से तीन मीटर के बाद एक सपोर्ट है हमारी 200 हंड्रेड एम एम की, ठीक है। तो कैसे लेंगे, एल लाइन, बहुत फास्ट करने का तरीका अगर आपको बताऊँ मैं, यहाँ पे क्लिक किया और कितना है थ्री मीटर, थ्री थाउजेंड, एंटर, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर कितना है आपका 500, ये हो गया। और यहाँ से आपका इधर है 200। तरीके बहुत सारे हैं ये, और इसको इरेज कर दो आप, ये हो गया, ठीक है। अब देखिए इसमें मेन चीज़ क्या है, पहले हम क्या करेंगे, इसको पूरा बना लेंगे, ठीक है। बनाने के बाद हम ये जॉइंट जो है आपका कंटिन्यूटी जॉइंट है, ये बाद में लगाएंगे। सपोर्ट बन चुकी है, बीम बन चुका है, बीम को सपोर्ट को हैच कर देते हैं। हैच बोलते हैं जो आपका हैचिंग है, इस तरह से इंक्लाइन लाइन फिल करना है इसको। तो हमने एच ए एड पे एंटर किया और हमने दोनों सपोर्ट पे क्लिक किया और एंटर, ठीक है। लग गई सपोर्ट हैच, बट ये जो हैच है आपका ये वैसा नहीं दिखाई दे रहा है, इसमें डेंसिटी बहुत ज़्यादा है और इसका पैटर्न भी थोड़ा अलग है। तो एच ई से होता है हैच एडिट, इस पर क्लिक किया, ये आ गया। तो पैटर्न डबल लाइन वाला है हमारा, कुछ इस तरह से ये वाला पैटर्न है, ओके कर देंगे, ओके कर देंगे। लेकिन इस पैटर्न में डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, पास पास है, इतना पास पास नहीं है उसमें। तो एच ई एंटर दोबारा एडिट किया इसे मैंने, एच ई से होता है आपका एडिट। यहाँ पे स्केल बढ़ा देते हैं, इसको कर देते हैं ट्वेंटी, और बढ़ाना है आपको तो दोबारा से एंटर, दोबारा एडिट करते हैं, इसको कर देते हैं थर्टी। अब ठीक है, ड्राइंग के हिसाब से, ड्राइंग में तो और भी कम है तो और कम बढ़ाते हैं। देखिए मैं एच ई टाइप नहीं कर रहा हूँ, मैं दोबारा एंटर मारा हूँ तो वही कमांड हमारा एक्टिवेट हो जाता है। अब ठीक है, कंट्रोल एस करते जाइए जो सेव होता जाए। अब हम बनाते हैं इसमें रिइंफोर्समेंट, जिसमें हमें क्लियर कवर दिया हुआ है पच्चीस एम एम, पच्चीस एम एम यानी कि ये डिस्टेंस, ठीक है। और आपका एंड कवर यहाँ पे है आपका ये चालीस एम एम, ये देखिए ये पच्चीस, ये चालीस, ये पच्चीस, ये फोर्टी फाइव और ये स्पेसिंग थ्री हंड्रेड, ठीक है। और ये भी मुझे थ्री हंड्रेड ही लग रही है, ठीक है। इसको करते हैं हम ऑफसेट लेते हैं, ओ एंटर, यहाँ पे क्लिक करते हैं, कितना पच्चीस एम एम, तो पच्चीस एम एम का यहाँ ऊपर एक, ये नीचे लग गया है हमें। इस थोड़ा जूम करके थोड़ा और क्लियर होता है, यहाँ क्लिक किया फिर ऊपर क्लिक किया, ये बन गया, यहाँ क्लिक किया थोड़ा नीचे क्लिक किया, ये बन गया। तो इरेज कर देते हैं हम इसको, ये बन गया। अब अच्छा यहाँ पे लाइन की कंटिन्यूटी नहीं, नहीं थी इस वजह से, तो मैंने क्या किया, इन दोनों को सिलेक्ट किया और ये यहाँ पे यहाँ कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ से 40 एम एम का गैप है, एक ऑफसेट इस लाइन से कितना 40 एम एम का ये, और T R double enter trim कर देंगे हम इसको यहाँ से, ठीक है। और इरेज से इसको इरेज नहीं करते हैं हम, हम 300 एम एम के हमारे ऑफसेट लगाते हैं। ऑफसेट इस पर क्लिक किया और यहाँ पे 300 स्टीरअप के लिए और एंटर और ये क्लिक किया। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे जब हम इस पे लाइन पे क्लिक करते हैं तब ये ऑप्शन आता है मल्टीपल, इस पे क्लिक कर देंगे तो बस हमें क्लिक करने की ज़रूरत है, स्टीरअप लगती जाएंगी, ठीक है। ये हो गया, ये हो गया। अच्छा इसमें देखिए अब मुझे क्या करना होगा, ये ट्रिम करना होगा। ये जो पार्ट बाहर बाहर निकला है ना आपका पार्ट, इस रेनफोर्समेंट में यहाँ पे ऐसा होता नहीं है। देखिए ये स्टीरअप बाहर नहीं है, हल्की सी दिखाई दे रही है पर इतनी बाहर नहीं है, हल्की सी दिखाई दे रही है। तो हम इसमें क्या करें, इसको हम क्या करते हैं, बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कि मैंने कहा बहुत सारे तरीके, या तो मैं एक इन्हें ट्रिम करूँ, एक लाइन और ऑफसेट दूँ, मैं दो तरीके देखिए, ये हमारा है ये लाइन, या यहीं पे मैं जूम करके बताता हूँ। जैसे ये है, हमें चाहिए ये जो स्टीरअप है, ये वाली स्टीरअप, ये इतनी चाहिए, इतनी बाहर निकली हो। अब इसको 25 एम एम है तो इसको मान लेते हैं हम 15 एम एम बाहर निकली हुई है, ठीक है। अब एक तरीका है कि इस लाइन को मैं कॉपी करूँ यहाँ पे ऐसे ऑफसेट, और फिर ट्रिम कर दूँ यहाँ से, फिर इसको डिलीट कर दूँ, ठीक है। या मैं पहले एक लेता हूँ फिर स्टीरअप एक लेता हूँ, उसे बनाता जाता हूँ। कोई भी तरीका ले लेते हैं। तो हम देते हैं ऑफसेट, ये 25 एम एम था है ना, 15 एम एम दे रहे हैं, 10 एम एम ऊपर ले लेते हैं हम, ये ले लिया। ऐसी इसी तरह यहाँ से यहाँ पे, ठीक है। अब मैंने क्या किया, T R single enter, T R single enter कैसे यूज़ करते हैं, इन दोनों लाइन को सिलेक्ट किया, इन दोनों को, ठीक है। और अब मैंने क्या किया, एंटर किया और मैं अब यहाँ से पतला सा ड्रैग करता हूँ एक, ये देखिए, तो जो लाइन हमारी पहले सिलेक्ट थी वहाँ तक ये ट्रिम हो जाएंगे। इस तरह से हमें करना है। काफ़ी सारे हैं इसमें तो बहुत टाइम लग रहा है। अब दूसरा तरीका अपनाते हैं हम। अंडो कर रहा हूँ मैं, स्ट्रिप भी हटा देंगे, उतना अंडो करेंगे कंट्रोल जेड से, ठीक है। ये रहा। अब देखिए मैंने क्या किया, ऑफसेट लिया वही आपका 10 एम एम का, 10 एम एम का ऊपर नीचे से, 10 एम एम का ऊपर से, और ये नीचे लग चुका, ये आ गया। इन दोनों लाइन को मैंने मूव करा यहाँ तक, ठीक है। अब मैंने T R double enter trim करा इस वाले स्टीरअप को, इरेज कर दो अब इन दोनों लाइन को जो बनाई थी, एक लाइन ही एक्स्ट्रा बन गई थी। अब ऑफसेट कर दो, 300 एम एम का स्पेसिंग थी, इस पर क्लिक किया, मल्टीपल पे क्लिक किया, देखिए एक तरीका ये था। और भी तरीके हो सकते हैं इसमें, जैसे कि मैंने कहा कि हर किसी का तरीका अलग हो सकता है बनाना। तो स्टिरअप बन चुकी है, यहाँ पे एक स्टिरअप है आपकी, ये है आपका एल बाई सेवन पर स्टिरअप है। एल कितना है हमारा, 3.2 मीटर। इफेक्टिव स्पैन देखें अगर 3.2 का वन बाई सेवन कर लेते हैं, Three point two divide by seven, four fifty seven आ रहा है, लगभग फोर हंड्रेड फिफ्टी हम ले लेते हैं इसको, ठीक है। ये फोर फिफ्टी यहाँ से, ठीक है, और ये फिफ्टी है। देखिए अब ये थ्री हंड्रेड है, फिफ्टी नहीं, ये हंड्रेड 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 के तीन पार्ट हैं, तो ये हंड्रेड हो गया, तो ये कितना हो गया थ्री फिफ्टी, फोर फिफ्टी लेना है ना हमें, ठीक है। वहाँ से फोर्टी फाइव पे एक स्टीरअप। तो लाइन कमांड लिया, यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे मैंने डाला थ्री फिफ्टी एंटर, और मैंने यहाँ से मुझे समझ गया कि यहाँ से हमें स्टीरअप लेनी है। लाइन कमांड लिया, एफ एट ऑफ किया, यहाँ पे क्लिक किया और ऐसे माउस को ले गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं एंगल आ रहा है, हमें चाहिए ये वाला एंगल 45 डिग्री, तो ये वाला एंगल कितना होगा 135, तो हमें यहाँ पुट करना है 135, तो हम टैब दबाएंगे और जाए टाइप करेंगे 135 एंटर, ये बन चुका है। टी आर डबल एंटर से इसको ट्रिम कर देंगे हम, और इरेज कमांड से जो लाइन हमने रेफरेंस लाइन ली थी इसको हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। इसी तरह आप देखते हैं दूसरा वाला इंक्लाइन ये है आपका, ये भी इतना ही है, इतना ही ले लेते हैं और इसको भी हम इतना ही ले लेते हैं, ठीक है, इस सपोर्ट से। एल कमांड यहाँ पे क्लिक किया, 350 डाला, एंटर, एफ एट कर लेते हैं, 350 एंटर, फिर यहाँ पे ये रेफरेंस पॉइंट मिल गया, लाइन कमांड एफ एट ऑफ, यहाँ क्लिक किया, इस तरह से जाना है, टैब दबाया, 45 ही चाहिए यहाँ पर, तो टी आर डबल एंटर, और ये हो गया हमारा, ये इरेज से ये लाइन को इरेज कर देते हैं और जो एक्स्ट्रा लाइन है हमारी ये हो गया। इसके बाद यहाँ पे ले लेते हैं 350 एफ एट ऑफ, ये इस डायरेक्शन में है तो वही हमें लेना है 135, T R single enter use करते हैं, सिंगल एंटर यहाँ क्लिक किया, यहाँ हमें बार बार ट्रिम नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। और इरेज कमांड से ये बन गया। ठीक है, हमारा ये लगभग ड्राइंग कंप्लीट हो चुकी है। अब कंटिन्यूस का मार्क है, इसका सेक्शन, उसके बाद टेक्स्ट। तो जल्दी जल्दी फटाफट करते हैं, इसे वीडियो लंबी ना हो। तो देखिए कंटिन्यूस का मार्क लगा हुआ है, तो हम इसे बीच में से कट करेंगे। दरअसल ये थ्री मीटर है, बट ड्राइंग पूरी सीट पे नहीं आ पा रही थी, तो क्या करते हैं कंटिन्यूस का मार्क, क्योंकि यहाँ से रेनफोर्समेंट डिटेलिंग सेम थी, तो ये बीच का पोर्शन है, जैसे कि ये पोर्शन है, इसमें रेनफोर्समेंट डिटेलिंग सेम है, तो इतना पोर्शन दिखाने की क्या ज़रूरत है, छोटा सा पोर्शन दिखा दो बीच में कट करके कंटिन्यूस का मार्क लगा के। ठीक है, तो देखिए हम क्या करते हैं, इसमें एक लाइन बनाता हूँ मैं, ये थ्री मीटर है, मैं केवल दिखाऊंगा इसमें दो मीटर, एक मीटर इसमें से कट कर दूंगा बीच का जो है पोर्शन, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ क्लिक किया, वन थाउजेंड ये हो गया, यहाँ पे वन थाउजेंड और यहाँ पे ये एंटर किया। ठीक है, तो ये बीच का पोर्शन मैं इरेज कर देता हूँ। टी आर सिंगल एंटर, यहाँ क्लिक किया, यहाँ क्लिक किया, एंटर। अब देखिए ये हो गया, इरेज कमांड। अब टी आर डबल एंटर। अभी मैं दिखाऊंगा कि इससे हुआ क्या। ठीक है, अब ये यहाँ पर भी कंटिन्यूटी का है, तो इसको भी एक मीटर दिखाते हैं केवल। लाइन कमांड यहाँ वन थाउजेंड और टी आर सिंगल एंटर, ये सिलेक्ट करिए एंटर, और ये हमने सिलेक्ट कर दिया। E R A T R double enter, ये हो गया। अब क्या करेंगे, मूव कमांड, इसको उठाते हैं। ओके, ये हो सकता है कुछ गड़बड़ हो, है ना, क्योंकि हमारा ही कॉमन है, इतना गैप रखते हैं। ठीक है, हैच हमारा उड़ गया, हैच को इरेज कर देते हैं, दोबारा से हैच लगा देते हैं। एच ए हैच, ये ये एंटर, एच ई से हम ऐसे कर लेते हैं एडिट, पैटर्न ले लेते हैं वाला डबल लाइन, और यहाँ scale pattern double line, scale forty, ये हो गया। एच ई स्केल कम करते हैं थोड़ा सा, फोर्टी ना करके ट्वेंटी फाइव, थोड़ा सा और अच्छा नहीं लग रहा है, इसको कर देते हैं फिफ्टीन, अब ठीक लग रहा है। ठीक है, अब ड्राइंग ठीक लग रही है। अब यहाँ पे लगाते हैं हम ये मार्क, जिग जैग का ड्राइंग कहाँ गई, ये मार्क्स बनाते हैं। ठीक है, कितने हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। और यहाँ पे फिर चार ही सेम कॉपी कर देंगे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। जूम किया हमने, इसमें एक चीज़ और देखेंगे ड्राइंग में कि ये हल्का सा बाहर निकलेगा, ये ऐसे बीम से, ठीक है, निकालेंगे। <coughs> सॉरी, लाइन कमांड लेना है, रफली एक बनाना है, एफ एट ऑफ करना है, देखें एफ एट ऑफ, ठीक है। लाइन कमांड एक बनाते हैं हम यहाँ पे, एफ एट ऑन करते हैं, यहाँ पे लेते हैं हम लाइन थर्टी की, ठीक है, और यहाँ से हम थर्टी यहाँ पे लेते लाइन कमांड, और यहाँ से हम लेते हैं एक ट्वेंटी, मैं एज्यूम कर रहा हूँ ये, मतलब थोड़ा सही से लगेगा। यहाँ से लेता हूँ एक थर्टी की लाइन, थर्टी, ठीक है। और मैंने क्या किया, लाइन कमांड से इस एंड को इस एंड से मिला दिया। इरेज कमांड लिया, इसको इरेज किया, इसको इरेज किया, टी आर डबल एंटर, ठीक है। मैंने किया क्या, मैंने एक तीस की लाइन ये खींची, एक तीस की लाइन ये खींची, इन दोनों के एंड को मिला दिया और बीच में हमारी ये लाइन जा रही थी, इसको ट्रिम कर दिया, इस तरह से बनाया, ठीक है। अब मैं करता हूँ सी ओ कॉपी, इसको इसको यहाँ से उठाते हैं, एक रखते हैं यहाँ पे, एक रखते हैं यहाँ पे, तीन बहुत हैं। इसी तरह से एक यहाँ रखते हैं, एक यहाँ रखते हैं और एक यहाँ रखते हैं, ये हो गया। और टी आर डबल एंटर, ठीक है। इनकी लाइन को थोड़ा थोड़ा एक्सटेंड कर देते हैं, इक्वली करते हैं तो लाइन बना देते हैं, हम्म, पाँच, ठीक है। एक कंटिन्यूस का मार्क मर गया। अब क्या करते हैं, कॉपी करता हूँ मैं इसे, इस पूरी लाइन को, इस पूरी लाइन को नहीं, इसको केवल, और उठाता हूँ यहाँ से, पहले इसको इरेज करता हूँ, अब उठाता हूँ यहाँ से सी ओ कॉपी, उठाया और यहाँ, यहाँ से नहीं उठाना चाहिए हमें, उठाना चाहिए हमें ये यहाँ से, यहाँ से, बस यहाँ जाके यहाँ हम इसको लगा दें। ओहो, कंट्रोल जेड, सी ओ कॉपी, यहाँ से हमने ड्रैग किया, फिर यहाँ से हमने उठाया, यहाँ पे हमने जूम किया, ऊपर वाले से उठाया है हमने और यहाँ हमने रख दिया, ये बन चुका कंटिन्यूटी का मार्क। ठीक है, इसके बाद क्या है, जल्दी जल्दी करते हैं, वीडियो लंबी होती जा रही है, हमारे सपोर्ट में भी यही है, सपोर्ट में जल्दी से बनाते हैं। एल से लाइन कमांड लिया, ठीक है, एक लंबा सा यहाँ पे लिया हमने चालीस, यहाँ पे लिया हमने बीस और यहाँ पे लिया हमने ये अस्सी और इन दोनों को मिला दिया। T R double enter, erase से हमने इसको इरेज कर दिया, ठीक है, और हमने इसी को हमने कॉपी कर दिया, यहाँ से उठाया और हमने यहाँ पे धर दिया। बना ही देते हैं यार, कितनी देर लगेगी। लाइन फोर्टी ट्वेंटी एट्टी, इनको मैच किया, T R double enter, erase command लिया, इसको इरेज किया, टी आर डबल एंटर से इसको ट्रिम किया और इसको ट्रिम किया। ठीक है, अब सही है। तो कंटिन्यूटी का मार्क बन चुका है, फटाफट करते हैं। अब क्या रह गया, सारी डायमेंशंस रह गई हैं, तो इसमें कुछ एरोज हैं, एक ये रह गया आपका सेक्शन कटिंग का मार्क यहाँ पे, ठीक है, एक ये है आपका सेक्शन का और एक ये है सेक्शन का, ठीक है, ए ए बी बी, ये और बना देते हैं जल्दी से। लाइन कमांड एक है हमारा इसके साथ, ठीक है, इसमें ट्रायंगल बना देते हैं एफ एट ऑफ करके एक मैनुअली हैंड से इसी को कॉपी करते हैं जिससे हम दोनों सेम रहे ट्रायंगल, ठीक है, और सी ओ कॉपी करते हैं हम इस पूरे को, यहाँ से उठाते हैं और एक हमें यहाँ रखना है, ठीक है, ये हो गया। और हैच कमांड लेते हैं हम, इस ट्रायंगल को, इस ट्रायंगल को, इस ट्रायंगल को सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि ये सॉलिड है तो इनमें सॉलिड दे देते हैं हम, सॉलिड, ओके ओके, ये हो गया। अब हम इनको डायमेंशंस बनानी है, उससे पहले हम बनाते हैं ये सेक्शन। सेक्शन क्या है, तीन सौ बाय दो सौ का सेक्शन है, तीन सौ बाय दो सौ का, पच्चीस एम एम का ये आपका स्टीरअप है, हाँ, इसमें यहाँ क्लियर कवर है और चार चार आपके बारह एम एम के बार हैं, ठीक है। जल्दी से बनाते हैं, जल्दी से बनाते हैं। लाइन कमांड लिया हमने, ये है कितना एफ एट ऑफ करके, ये है तीन सौ, ये है आपका दो सौ और फिर ये तीन सौ और ये फिर ये हो गया कनेक्ट। उसके बाद ऑफसेट लेते हैं इस लाइन का क्लियर कवर के लिए पच्चीस एम एम, ये रहा पच्चीस एम एम, ठीक है। एक बार ड्राइंग देख लेते हैं। फिर आपके पास चार बार लगे हुए हैं चारों में, और यहाँ पे एक्स्ट्रा दो बार हैं क्योंकि यहाँ पे देख रहे हो एक्स्ट्रा बार इन्फोर्समेंट है। तो हम बनाते हैं बारह एम एम का सर्कल, सी रेडियस पूछ रहा है तो हम छः डालेंगे, ठीक है। इसको हम करेंगे कॉपी, सर्कल को सी ओ से कॉपी, सेलेक्ट किया, उठाया, एफ एट ऑफ किया, इसको रखते हैं यहाँ पे, टच हो जाए इन दोनों पे, और एक रखते हैं यहाँ पे, हम ऊपर भी रख देते हैं, यहाँ पर भी, ठीक है। अब ट्रिम कमांड लेते हैं हम, डबल एंटर वाली। ये टच नहीं हो रहा इसलिए ट्रिम नहीं हो रहा है, इसको अभी करते हैं। अच्छा एक बार और बताता हूँ, आप देख रहे होंगे कि मैं बड़ा फास्ट फास्ट कर रहा हूँ इसमें। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं फास्ट हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मेरा पीसी फास्ट है, वरना AutoCAD स्लो चलता है थोड़ा। ये बहुत अच्छा पीसी है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन कितने का लिया, कहाँ से लिया, वो सब मैं बताऊँगा आपको, एक वीडियो बनाऊँगा इसके लिए अलग। अगर आप चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें जब मैं मोटिवेट हो जाऊँ, ठीक है, कि पीसी मैंने कितने का लिया है, कहाँ से लिया है, कैसे लिया है, क्या क्या मैंने चेक किया था। तो ये हो चुका है, इसी को हम कर लेते हैं कॉपी, हमें दो सेक्शन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये रहा, इरेज कर देते हैं हम इसे, ये बन चुका है। इसमें हम क्या करना है, हमें इसमें दो बार और एक्स्ट्रा हैं, तो हम क्या करते हैं, कॉपी, बार को सिलेक्ट किया और एक बार यहाँ रख देते हैं, एक बार यहाँ रख देते हैं। अब इन सबको हैच कर देते हैं सॉलिड में। हैच करके ही कॉपी भी कर सकते थे हम, फास्ट हो जाता। हाँ, एक सर्कल बनाया, उसे हैच किया, उसके बाद ही उसे हमने कॉपी किया हैच के साथ, ठीक है। एच ई से होता है हैच एडिट, ये हो गया। अब क्या रह गया है इसमें, अब डायमेंशंस और टेक्स्ट रह गया है, ठीक है। तो मैं इसमें ना देख कर ना अपनी तरफ से सारी डायमेंशंस मेजर करता हूँ, ठीक है।
यहाँ ये लीनियर आप देख रहे हैं, यहाँ पे क्लिक किया, सबसे पहले ये मेज़र की मैंने, ठीक है। इसका पहले फॉर्मेट ठीक करते हैं, सही नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप जाएंगे एनोटेशन में, यहाँ पे इस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, मॉडिफाई या डिम स्टाइल लिखोगे आप कमांड तो हो जाएगा। टेक्स्ट का साइज़ हम बढ़ाएंगे ट्वेंटी, एरो का साइज़ भी ट्वेंटी, देख लेते हैं एक बार सही आ रहा है नहीं, ठीक आ रहा है। तो डिम स्टाइल में दोबारा जाएंगे हम और मॉडिफाई, इसमें हमें देखना है ये, मैं चाहता हूँ ये चीज़, एक मिनट से चलो ड्राइंग करके बता देता हूँ। जैसे जो लाइन ऐसे आ रही है, ये एरो आ रहा है, यहाँ बीच में टेक्स्ट है और फिर ये एरो है। मैं चाहता हूँ ये लाइन जो है आपकी, ये लाइन कितनी एक्स्ट्रा यहाँ से निकलनी है और कितनी एक्स्ट्रा यहाँ से निकलनी है, ये इसकी सेटिंग में करने चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे जाना है आपको, लाइन देखिए ये है, मैं चाहता हूँ टेन एक तरफ से निकले, टेन एक तरफ से निकले, बस ये रहा। अब दोबारा मैं मेज़र करता हूँ इसे इस तरह से, ठीक है। इसी तरह से सारे हम चीज़ें ले लेते हैं। तो इसमें केवल मैं समझाऊंगा कि ये टेक्स्ट, आप ये समझ गए डायमेंशंस कैसे मेजर करते हैं, ठीक है, और कैसे उनका साइज़ ठीक करते हैं, एरो का साइज़। अब एक बार हम एक रेडियस भी देख लेते हैं, इस बार की रेडियस ये रही, ठीक है। और क्या नई चीज़ है इसमें, एक तो ये है कि डबल एरो एंगल देख लेते हैं, टेक्स्ट कैसे लिखते हैं, ये डबल एरो से कैसे लिखते हैं मल्टी लीडर, और तो कुछ नया नहीं है इसमें, ठीक है। अब हम लिखते हैं इसमें एंगल मेजर कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये रेडियस है, इसी में आपका एंगल है, ठीक है, ये रहा फोर्टी फाइव। अब हम इसमें टेक्स्ट लिखते हैं, ये देखिए लीडर है आपका ये, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे लिखना है ये, ये यहाँ पे क्लिक किया, एफ एट ऑफ कर देते हैं, यहाँ पे लिखना है मुझे, ठीक है। क्या है ये आपका बारह एम एम डाया, ये लिख दिया। बहुत छोटा आ रहा है, अभी ठीक करेंगे इसे। यहाँ पे क्लिक करेंगे ना, ऐड का बटन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करना है, ये देखिए इस तरह से मल्टी एरो लग गए। और इसी की अगर हम सेटिंग में जाएं, यहाँ पे देखिए सेटिंग, और यहाँ पे मॉडिफाई सेम एज एरो का साइज, टेक्स्ट का साइज कर देते हैं हम टेन, ठीक है। और ये है आपका लीडर साइज ऑफ सिंबल, ये भी कर लेते हैं टेन, सेट करते हैं, क्लोज करते हैं, देखिए बड़ा हो गया। अब एम्प्टी टेक्स्ट, जैसे ये बी बी सेक्शन है तो एम्प्टी लिखें, एंटर, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ लिखना है हमने, जैसे ये है हमारा बी बी सेक्शन, ये हमने लिखा, ठीक है, और हमने एस्केप बटन दबाया या फिर ओके कर दिया, ये आ रहा है, पर बहुत छोटा आ रहा है। अब दो तरीके हैं इसको करने के, एक तो ये इस पर डबल क्लिक करोगे तो एडिट होगा, यहाँ पे देख रहे हो आप वैल्यू, इसको सेलेक्ट करना है टेक्स्ट को और वैल्यू डालनी है, तो डाल दिया मैंने ट्वेंटी, ठीक है, देखिए बड़ा हो गया ये, एक मिनट ट्वेंटी डला नहीं है यहाँ पे, ट्वेंटी, ठीक है, ये ट्वेंटी हो गया। या दूसरा तरीका है कि आप एस सी स्केल सेलेक्ट किया ऑब्जेक्ट को और ऐसे माउस से खींचेंगे, जैसे मैंने डाल दिया फाइव, फाइव का मतलब फाइव टाइम्स बड़ा हो जाएगा, ये हो गया। डबल क्लिक किया, आप कह रहे हो कि ये एक लाइन में नहीं आ रहा, तो इस एरो से खींचेंगे इसे, ये आ गया। एम कमांड से मूव करके कहाँ जहाँ रखना है वहाँ रख सकते हैं आप, तो ये टेक्स्ट हो गया। और इसमें क्या है ऐसा, और सब चीज़ सेम है। तो अब आपको इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा जो आपको जानना हो वो कमेंट कीजिए प्लीज़, तो भी मैं बता पाऊँगा। दिमाग में आ नहीं पाता है कि आपको कौन सी चीज़ सिखानी है, तो आप कमेंट करेंगे कि हमें ये चीज़ सिखानी है। विद इन फोर्टी एट आवर्स मैं आपको वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा या उसका रिप्लाई मैं कर दूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.